हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हर बार की तरह एक नए ब्लॉग में। आइए जानते हैं इस ब्लॉग में क्या है। आपको बता दें कि हम एक ऐसे ईश्वर की व्याख्या करने जा रहे हैं जिनकी दुनिया दीवानी है, जिनके बारे में बोला जाता है कि हर काम करने से पहले उनका नाम लिया जाता है। हर शुभ काम का शुरुआत उनसे ही होता है। शादी विवाह का शुरुआत हो या किसी भी चीज का शुरुआत हो, सबसे पहले उन्हीं का नाम लिया जाता है। फ्रेंड्स, आप सबने बिल्कुल सही समझा, हम भगवान श्री गणेश जी की बात कर रहे हैं। आज हम आए हैं ganpatipura मंदिर, जो कि AHMEDABAD से करीब 50 से 60 किलोमीटर की दूरी पर ढोलका में बसा हुआ एक छोटा सा गांव कोठ है, जो आज स्वयं गणपति दादा के प्रकट से सारे भारत में मशहूर हो गया है। कोठ गांव में गणपति जी का मंदिर है, इसी वजह से उसे गणेशपुरा और ganpatipura के नाम से जाना जाता है। यहाँ गणेश जी की मूर्ति बिल्कुल ही आकर्षक और स्वाभाविक रूप से भगवान की तरह है। यहाँ मंदिर में गणपति दादा की 6 फीट की स्वयंभू प्रतिमा के दर्शन होते हैं। यह प्रतिमा की विशेषता ये है कि गणेश जी की सूंड बाईं ओर है और यह प्रतिमा पूर्वाभिमुख मंदिर के गेट से ही दिखाई देती है। मंदिर का प्रवेश कलात्मक और आकर्षक लाल पत्थरों से बनाया गया है। ganpatibappa का सिंहासन सोने से बनाया गया है। यहाँ सुबह शाम अलग-अलग समय पर आरती और पूजा की जाती है। हर महीने संकष्टी चतुर्थी पर लाखों श्रद्धालु यहाँ बप्पा के दर्शन करने आते हैं। इस दिन यहाँ मंदिर ट्रस्ट द्वारा चाय, पानी एवं भोजन की निशुल्क व्यवस्था की जाती है। मंदिर ट्रस्ट द्वारा ganpatibappa के प्रिय मोदक प्रसाद के रूप में दिए जाते हैं। इस दिन बप्पा को 6000 किलो बूंदी के लड्डू और 1500 किलो चूरमे के लड्डू का भोग चढ़ाया जाता है। दोस्तों, यहाँ की सबसे खास बात, मंदिर के गेट के बाहर यहाँ की मशहूर केले के वेफर काफी लोग खरीद कर ले जाते हैं। यहाँ के स्थानीय लोगों का मानना है कि यहाँ आप कुछ भी मन्नत मांग रहे हैं तो गेहूं से उल्टा स्वास्तिक बनाएं और आपकी वो मन्नत पूरी हो जाती है तो यहाँ आकर गेहूं से सीधा स्वास्तिक बना दें।
गणेश जी की प्रतिमा पाँव में सोने के पायल, कान में कुंडल, माथे पे मुकुट और समग्र आभूषण के साथ प्रकट हुई थी। यह प्रतिमा को ले जाने के लिए आसपास के गांव वालों में झगड़ा हो गया। उसके बाद चमत्कार हुआ। प्रतिमा को बैलगाड़ी में रखा गया, फिर वो गाड़ी बिना बैल के अपने आप चलने लगी और ganpatipura के ऊंचे भाग पर प्राचीन काल में कहा गया है कि यहाँ पर विक्रम संवत 933 आषाढ़ महीने के चौथे दिन रविवार का दिन था। तब हाथेल की जमी का केरड़ा के जाले के खोद काम के वक्त जाकर खड़ी रही। वहां जाकर प्रतिमा अपने आप नीचे आ गई। यह जगह दूधा, भड़वार और गोकल की शक्ति माता की स्थापना की गई थी। तब से यहाँ का नाम ganpatipura पड़ गया और यहाँ आज बड़ा सा ganpatibappa का मंदिर बना हुआ है। यहाँ हर एक की मनोकामना बप्पा पूरी करते हैं। यहाँ हर महीने की संकष्टी चतुर्थी पर करीबन दो से ढाई लाख श्रद्धालु यहाँ आते हैं और लाखों रुपए का दान करते हैं। ganpatipura के कुछ ही दूरी पर Arnej में माँ बूट भवानी का भी एक बहुत प्रसिद्ध मंदिर है, जहाँ लोग एक बार दर्शन करने जरूर जाते हैं। अगर आपको बूट भवानी मंदिर के बारे में जानना है तो हमारे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करें। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।